Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस बात को हम सब जान रहे हैं कि एनटीए के पेपर में गड़बड़ी ज़रूर हुई है। कहीं पेपर लीक हुआ है तो कहीं पेपर सॉल्व कराया गया है सोल्वर गैंग से, तो कहीं क्वेश्चन पेपर English की जगह हिंदी का या हिंदी की जगह English का दे दिया गया है। तो ये गड़बड़ी ज़रूर हुई है। अभी Re-NEET होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसके बारे में स्टूडेंट्स के दो मत हो गए हैं। स्टूडेंट दो भागों में बढ़ चुके हैं। ऐसे स्टूडेंट जिनके Marks अच्छे आ रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि Re-NEET होने से हो सकता है आगे पेपर कैसा हो। ऐसे स्टूडेंट जिनके Marks बिल्कुल कम आए हैं, वो सोच रहे हैं कि Re-NEET दोबारा हो। तो इसके बारे में मैं एक जल्द ही डिटेल्ड वीडियो लेके आने वाला हूँ कि कहाँ कहाँ ये घटनाएँ हुई हैं और कहाँ कौन से हाई कोर्ट में ये केस हुआ है और उस केस की प्रेजेंट सिचुएशन क्या है। तो इसको देखते हुए क्या Re-NEET हो सकता है या नहीं हो सकता है, इसके बारे में एक नेक्स्ट में डिटेल्ड वीडियो लेकर के आऊँगा। जिस जिस कोर्ट में इसका केस फ़ाइल हुआ है, मैं आपको उसके केस नंबर भी बताऊँगा कि इस कोर्ट में केस फ़ाइल हुआ है, कब उसकी हियरिंग है, क्या होगा क्या नहीं होगा, इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं आपको इस वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ कि NEET 24 admission के लिए, क्योंकि admission तो होना ही है, तो NEET 24 admission के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, अभी हमें क्या डॉक्यूमेंट्स तैयार करना है। स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट्स पहले से ही तैयार कर लेने चाहिए ताकि किसी प्रकार की बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। कोई डॉक्यूमेंट्स उसके पास नहीं है तो वो स्कूल से ले सकता है, कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है तो वो बनवा सकता है। तो इस प्रकार से डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपके पास पूरी नॉलेज होनी चाहिए कि ये डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है मेरे को admission के टाइम में। तो डॉक्यूमेंट्स बताने से पहले आपको बता दूँ कि MCC की जो counseling होगी या state quota की counseling होगी, उसके बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं तो इनके बारे में हमारी बुक अवेलेबल है और इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। MCC, स्टेट और ayush वेटनरी तीनों की बुक अवेलेबल है। इसमें जो MCC counselling करवाता है all india quota की, उसमें all India quota, AIIMS, JIPMER, AFMC, DU internal, IP internal, central university, ESIC, deemed और सेंट्रल पूल कोटा के बारे में जानकारी दी गई है, जिसमें चॉइस लिस्ट है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करना है, round wise, category wise, college wise चार साल की कट ऑफ़ दी गई है और counseling प्रोसेस राउंड वाइज समझाया गया है। fees, सभी स्टेट्स की बॉन्ड और सीट्स के बारे में जानकारी दी गई है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ इसमें समझाया गया है, वो इस प्रकार से चॉइस लिस्ट इस प्रकार से दी गई है। कौन से ईयर में कॉलेज स्टेब्लिश है, पुरानी कॉलेज है, नई कॉलेज है, कौन से स्टेट में है, ट्यूशन fees कितनी है, Seat Matrix कितनी है, cut off category wise, round wise एक साथ सेट करके दिया हुआ है इसमें, तो आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अपना कॉलेज सेट करने के लिए। इसमें AIIMS जो दिया गया है वो AIIMS की कट ऑफ़ भी दी गई है और Deemed University के बारे में भी कट ऑफ़ के अलावा उसका एड्रेस वगैरह, हॉस्टल fees, ट्यूशन fees, सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है।
जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है उस प्रीवियस ईयर की कट ऑफ से आप 15 मार्क्स और ज्यादा ऐड कर लें तो आपको वो कॉलेज इस बार मिल सकती है। अभी इसमें इसी प्रकार से सेंट्रल पूल कोटा के बारे में भी समझाया गया है, प्रायोरिटी वाइज कट ऑफ दी गई है, उसमें Counseling प्रोसेस के बारे में भी समझाया गया है। इसी प्रकार से स्टेट की बुक में सभी स्टेट्स की ये फैसिलिटी है जो ऑल इंडिया की बुक में थी, सारी की सारी ये फैसिलिटी है, बॉन्ड की, कट ऑफ की, round wise cut off, category wise cut off, choice list दी गई है, हर एक स्टेट की Seat Matrix, fees के बारे में भी जानकारी दी गई है, private कॉलेजेस के बारे में भी जानकारी दी गई है, उसमें ट्यूशन fees कितनी है, कट ऑफ कैटेगरी वाइज क्या है, हर एक स्टेट का Counseling प्रोसेस अलग अलग होता है, तो उसमें आपने कैसे admission लेना है, कौन से ओपन स्टेट हैं, कैसे उसमें हम चॉइस फिल करेंगे, ओपन स्टेट में भी डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है उसके बारे में जानकारी है। तो ये सारा ayush की बुक और वेटनरी की बुक में भी इस प्रकार का ये सारा मैटर अवेलेबल है, उसमें भी कट ऑफ वगैरह सब कुछ शामिल है। इसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, मोर का ऑप्शन मिलेगा, तो इस प्रकार से तीनों बुकों का यहाँ मैंने लिंक दे रखा है, इस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर आप देंगे उस पर हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। आप इसको हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही इस लिंक पर जाएंगे तो यहाँ बुक का लिंक दिया गया है, तीनों बुक का लिंक से जिस बुक को आपको डाउनलोड करना है उस पर क्लिक करके कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट की। जो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो इस प्रकार से हैं, मैं आपको बता देता हूं। जो जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास में हैं तो ठीक है, नहीं है तो आप वो डॉक्यूमेंट्स तैयार करवा लें। तो सबसे पहले आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से के साथ में टू सेट फोटोकॉपी चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड, आपके खुद के अटेस्टेड किए हुए टू सेट फोटोकॉपी चाहिए। कहीं कहीं ये तीन या चार सेट भी मांगते हैं, तो ये स्टेट वाइज भी है, महाराष्ट्र स्टेट में ज्यादा कॉपी लगती है इसमें, तो वो आप एक बार तैयार कर लें यहाँ पर। इसके बाद में आपको जो मेन रिक्वायरमेंट है, टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट की जरूरत है, ये नेसेसरी चाहिए आपको, ये ओरिजिनल लगेगा आपका कॉलेज में admission के टाइम में। फोटोकॉपी दो दो सभी के आपको बना के रखनी है। मैं कहता हूं कि चार या पांच कॉपी बनवा लो, ये बाद में भी कॉलेज में काम आती रहती है। जब आप पांच साल स्टडी करोगे तब ये बीच बीच में जरूरत होती रहती है इनकी डॉक्यूमेंट्स की, तो चार या पांच कॉपी आप बनवा लो। तो किसी किसी स्टेट में मार्कशीट में ही सर्टिफिकेट होता है, लेकिन किसी स्टेट में सर्टिफिकेट अलग होता है और मार्कशीट अलग होती है। तो अगर आपका स्टेट में ऐसा है, मार्कशीट अलग है, सर्टिफिकेट अलग है, तो वो दोनों लेके रख लें आप। ज्यादातर स्टेट में मार्कशीट के अंदर ही सर्टिफिकेट आता है, उसमें आप ऊपर ही ऊपर देखेंगे तो उसमें मार्क्स seat कम सर्टिफिकेट लिखा होगा, तो उसमें सर्टिफिकेट भी होता है। सीबीएसई में मार्कशीट के साथ ही सर्टिफिकेट होता है इसमें टेंथ में। इसके बाद इलेवेंथ की बात करें तो इलेवेंथ जिन जिन कैंडिडेट के पास इलेवेंथ का सर्टिफिकेट है वो तो लेके जा सकते हैं, लेकिन कोरोना के टाइम में ये सर्टिफिकेट नहीं मिला था स्टूडेंट को, ये एग्ज़ाम नहीं हुई थी तो उनको ज़रूरत नहीं है। अगर जो एप्लीकेबल हैं जिनके पास है तो वो ले जा सकते हैं। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है कि आपको लेके ही जाना चाहिए। आप एप्लीकेबल हैं तो ले जा सकते हैं, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी आप समझते हैं कि आ, मेरे को ले जाना चाहिए तो फिर भी ये स्कूल से ही मिलता है ये इलेवेंथ का सर्टिफिकेट। स्कूल से आप स्कूल में जाके कलेक्ट कर सकते हैं वहाँ से। अगर कोरोना के टाइम में आपका आपको प्रमोट किया गया है तो स्कूल एक ऐसा सर्टिफिकेट भी देता है कि इनकी इलेवेंथ की एग्ज़ाम नहीं हुई थी, इनको प्रमोट किया गया था, तो ऐसा सर्टिफिकेट आप स्कूल से भी ले सकते हैं। अब बात करें हम नेक्स्ट सर्टिफिकेट की, ट्वेल्थ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट। ट्वेल्थ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट भी ज़रूरी है इसमें, ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ट्वेल्थ की मार्कशीट आपका जो एग्ज़ाम है वो ट्वेल्थ के बेस पर ये क्वालिफाइंग एग्ज़ाम ट्वेल्थ का ही होता है इसमें, इसलिए ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ आपको मैंडेटरी है। मार्कशीट के अंदर ही सर्टिफिकेट है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर मार्कशीट से सर्टिफिकेट अलग आता है तो आप सर्टिफिकेट भी रखें और मार्कशीट भी रखें। सीबीएसई की कंडीशन में तो 2019, 18, 20 उससे पहले वाले थे उनका सर्टिफिकेट अलग आता था, तो आप एक बार पता कर लें। अगर आपकी मार्कशीट के ऊपर marksheet marks statement cum certificate लिखा हुआ है तो सर्टिफिकेट अलग नहीं होता है, नहीं तो आप स्कूल से पता कर लें। आपके स्टेट बोर्ड में भी मार्कशीट के साथ सर्टिफिकेट है तो कोई दिक्कत नहीं है, अलग है तो आप ये सर्टिफिकेट भी रख लें। इसके बाद में माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये ट्वेल्थ के बाद में आपको जारी किया जाता है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट का मतलब होता है कि जो आपने ट्वेल्थ जिस बोर्ड से किया है वो आपको एक सर्टिफिकेट देता है कि जिस भी यूनिवर्सिटी में या जिस भी कॉलेज में आप admission ले रहे हैं तो इस बोर्ड को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। इस प्रकार का ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है और ये ट्वेल्थ की मार्कशीट के साथ ही जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास किया है जिस स्कूल से, वहाँ से आपको ये मिल जाएगा माइग्रेशन सर्टिफिकेट। इसके बाद करेक्टर सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट जो आपका लास्ट स्कूल है, जैसे आपने ट्वेल्थ जहाँ से पास किया है, ट्वेल्थ जहाँ से पास किया है वहाँ से आपको ये करेक्टर सर्टिफिकेट टीसी के साथ ही दिया जाता है, टीसी और इन डॉक्यूमेंट्स के साथ ही दिया जाता है, तो इसकी भी आपको रिक्वायरमेंट है। अगर नहीं है तो आप ये स्कूल से ले लें क्योंकि इसको स्कूल ही जारी करता है। इसके बाद में है ट्रांसफर सर्टिफिकेट टीसी। अब ये जो टीसी है ये ट्वेल्थ अगर आपने पास किया है उसके बाद नीट की एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये टीसी आपके पास होगी, नहीं है तो आप स्कूल से टीसी ले सकते हैं अपना, ये स्कूल ही इश्यू करता है। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको स्कूल से ही लेने हैं। ट्वेल्थ की मार्कशीट स्कूल से लेनी है, टीसी स्कूल से लेनी है, माइग्रेशन स्कूल से लेना है, करेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल से लेना है और टेंथ इलेवंथ की मार्कशीट तो आपके पास होगी ही, पहले आपने ले रखी होगी, तो ये स्कूल से ले रखा है। अब इनकी आप कंडीशन सुन लो। अगर ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने ट्वेल्थ की एग्ज़ाम के बाद में नीट की तैयारी की है, कहीं admission नहीं लिया है, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होंगे, नहीं है तो आप स्कूल से कलेक्ट कर सकते हैं इसमें। अब ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद, जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद admission ले लिया है कॉलेज में, जैसे बीएससी में ले लिया, किसी ने बीएससी बीए में ले लिया, किसी ने बीएमएस में ले लिया, कहीं भी admission ले लिया, तो admission लेने के बाद में ये जो आपके तीन सर्टिफिकेट है, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये तीनों सर्टिफिकेट आपके उस कॉलेज में डिपॉजिट हो जाते हैं। जब आप फर्स्ट ईयर में admission लेते हैं, किसी भी कोर्सेज में admission लेते हैं, तो वहां आपके ये डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट हो जाते हैं। तो वो तो आपको मिलेंगे नहीं, इसलिए आपने जो आपका लास्ट कॉलेज है जहां आपने बीएससी फर्स्ट ईयर के लिए admission लिया है, बीए बीएमएस के लिए लिया है, कहीं भी आपने admission ले रखा है, वहां से ये तीनों चीज आप इश्यू करवा सकते हैं। माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको वहां से मिल जाएगा, करेक्टर सर्टिफिकेट आपको वहां से मिल जाएगा और टीसी वहां से मिल जाएगी, तो वो सब मान्य है इसमें। तो इस प्रकार से ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आप अगर बीएससी में या कहीं भी आपने ट्वेल्थ के बाद admission लिया है, वहां डिपॉजिट कर दिए हैं, तो वहां से इश्यू हो जाएंगे, नए मिल जाएंगे आपको। ट्वेल्थ की मार्कशीट आपके साथ ही रहती है, इलेवेंथ की आपके साथ रहती है, टेंथ की ओरिजिनल आपके साथ ही रहती है। तो ये छह डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया है। अब नीट का एडमिट कार्ड ये नेसेसरी है, एडमिट कार्ड की कॉपी आपके पास होगी, नहीं है तो फिलहाल एनटीए की वेबसाइट पर, नीट की वेबसाइट पर पड़ा हुआ है, अभी आप जस्ट डाउनलोड कर लें, इसकी बहुत रिक्वायरमेंट है। जहां भी आप admission लोगे नीट का एडमिट कार्ड आपको रिक्वायर्ड होगा ही होगा। अब नीट का स्कोर कार्ड, स्कोर कार्ड आपका Result आएगा, जब आपका Result आएगा तो उस वो Result की कॉपी आपको लगानी है, वही स्कोर कार्ड है इसमें। इसके बाद नीट का application form किसी किसी कॉलेज में जरूरत होती है इसकी, ये भी उसमें आ, मांगते हैं। तो जो कंफर्मेशन पेज होता है नीट का, जो नीट का आपने application form फिल किया था उसके बाद एक पेज निकला होगा, वो पेज की आपको जरूरत पड़ सकती है, इसलिए उसका भी प्रिंट रख लें आप। इसके बाद नेक्स्ट है ID proof. ID proof Aadhaar card, PAN card, passport और वोटर आईडी कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस, ये चल सकते हैं आपके आईडी प्रूफ में, आईडी प्रूफ में। और ये जनरली स्टूडेंट के पास होते हैं। आपने नीट का Exam दिया था तो इनमें कोई ना कोई आईडी आपके पास में होगा, या फिर जो नीट का आपने Exam दिया था वो आईडी भी आप यहाँ चला सकते हैं। पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ जो आपने नीट के application form में अपलोड की थी वो यहाँ पर किसी किसी स्टेट में वही लेते हैं और किसी स्टेट में आप नया भी दे सकते हैं, तो वो कॉपी पड़ी होगी आपके पास में, पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ, उससे 10-12 कॉपी बनवा ले छोटी साइज वाली। इसके बाद में गैप सर्टिफिकेट, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद एक दो बार ड्रॉप ले लिया है उनको गैप सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है। हर एक के कॉलेज में तो रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन किसी किसी कॉलेज में गैप सर्टिफिकेट लेते हैं इसमें, तो आपको ये गैप सर्टिफिकेट भी बनवा लेना चाहिए। जिन स्टूडेंट ने इस बार ट्वेल्थ के साथ Exam दिया है नीट का और क्रैक कर लिया है उनको जरूरत नहीं है, लेकिन ट्वेल्थ के बाद एक दो गैप हो गया है, जिसने जैसे 2023 में किया था ट्वेल्थ पास, 22 में किया था, 2023 या इससे पहले जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया था उनको गैप सर्टिफिकेट की जरूरत है। और ये गैप सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है ये हमारी वेबसाइट पर दिया गया है। मैं आपको आगे बताऊँगा कि ये वेबसाइट पर कहाँ मिलेगा आपको, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं या वहाँ से प्रिंट करवा सकते हैं। इसके बाद में medical फिटनेस सर्टिफिकेट, ये medical फिटनेस सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट कॉलेज में admission के टाइम में होती है। किसी किसी कॉलेज में वहीं medical होता है और वहाँ से ही सर्टिफिकेट इश्यू हो जाता है, लेकिन किसी किसी स्टेट के medical college में आपको घर से बनवा के लेके जाना है। तो ये अभी बनवाया हुआ नहीं चलेगा। जब आपका admission हो जाएगा कॉलेज में, उसके बाद में आप कॉलेज में admission ले, लेने के लिए जाएँगे, तब इसको आप बनवा के लेके जाएँगे। ये भी इसका फॉर्मेट भी हमारी वेबसाइट पर दिया गया है। इसके बाद में domicile certificate, domicile certificate all India quota के लिए तो जरूरत होती नहीं है, क्योंकि वो तो 15% ऑल इंडिया के लिए होता है, लेकिन स्टेट के लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट की जरूरत होती है, जिसको हिंदी में मूल निवास प्रमाण पत्र कहा जाता है। तो ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट एक ही बार बनता है, अगर आपका एड्रेस चेंज नहीं हुआ तो आपने पहले जो भी डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवा रखा है वो यहाँ पर चल जाएगा। आपका एड्रेस चेंज हो गया, आधार कार्ड में चेंज हो गया, तो आप इसको नया बनवा लें, दोबारा से नया बनवा लें। इसके बाद में जरूरत होती है एफिडेविट की, एंटी रैगिंग एफिडेविट की जरूरत रहती है स्टूडेंट और पेरेंट की। तो ये इस वेबसाइट से डाउनलोड करनी होती है। इस पे आपको अंडरटेकिंग फिल करना है और अंडरटेकिंग फिल करने के बाद में उसमें प्रिंट का ऑप्शन भी आता है। ये मैं आपको जरूरत पड़ेगी तब बता दूँगा कि कैसे आपको एंटी रैगिंग का फॉर्म डाउनलोड करना है, कैसे फॉर्म फिल करना है और कैसे उसका प्रिंट लेना है। ये भी आपको कॉलेज में admission के टाइम में ही जरूरत है, क्योंकि उसमें कॉलेज का नाम फिल किया जाता है कि आपका admission कौन से कॉलेज में हुआ है। तो आपका एक बार admission हो जाएगा, इसके बाद में आप ये सर्टिफिकेट तैयार करवा सकते हैं। ये एंटी रैगिंग का फॉर्म आप फिल करेंगे और फॉर्म फिल करने के बाद में वहाँ आपको प्रिंट मिल जाएगा। तो किसी किसी कॉलेज में ये एफिडेविट लेते हैं, मतलब स्टाम्प पर लेते हैं, और किसी किसी कॉलेज में ये पेपर पर लेते हैं, तो वो आपको बता दिया जाएगा जब आपका कौन सी कॉलेज में admission हो रहा है। तो ये तो थे मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स जो आपको चाहिए ही चाहिए, चाहे आप state quota से admission ले रहे हैं या फिर all india quota से admission ले रहे हैं, ये डॉक्यूमेंट्स की तो आपको रिक्वायरमेंट है ही है। अब मैं आपको कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट्स बता देता हूँ। एडिशनल डॉक्यूमेंट्स के लिए यहाँ नीट मैंने 23 गलती से लिखा है, यानी 24 है। तो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स में आपको एक कास्ट सर्टिफिकेट की आवश्यकता है अगर आप इन कैटेगरी से आते हैं। अगर आप ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी के सर्टिफिकेट की, एससी एसटी से आते हैं तो एससी एसटी। जनरल के लिए यहाँ पर कोई सर्टिफिकेट नहीं लगता है, जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर कोई सर्टिफिकेट नहीं लगता है, जनरल कैटेगरी के लिए कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा यहाँ से। अभी ये सर्टिफिकेट कितना पुराना होना चाहिए, तो देखो एससी एसटी का सर्टिफिकेट पुराना एक ही बार बनता है ये एससी एसटी का सर्टिफिकेट, क्योंकि इनकी कैटेगरी चेंज होती नहीं है। एससी एसटी के सर्टिफिकेट अगर आपने एक बार बनवा लिया है तो वो चलेगा। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट एक साल तक वैलिड होता है, Counselling में जब आप कॉलेज में जब आपकी Counseling स्टार्ट हो जाती है तब से एक साल पुराना आपका जो सर्टिफिकेट है वो चल सकता है। लेकिन मैं आपको यहाँ सलाह दूँगा कि अभी आपके पास में काफी समय है, आप ईडब्ल्यूएस का और ओबीसी का नया सर्टिफिकेट बनवा लें इस साल के लिए 2024 के लिए, ताकि आपको किसी कॉलेज में कोई दिक्कत ना हो। वैसे एक साल मांगते हैं कि एक साल पुराना नहीं होना चाहिए, लेकिन कॉलेज में जब admission लेने जाते हैं तो कोई कॉलेज इस पे ऑब्जेक्शन करती है कि आपका 2024 का होना चाहिए, एक अप्रैल के बाद का होना चाहिए। हालाँकि किसी में कोई ऐसी स्पेसिफिक डेट नहीं दे रखी है, एनटीए ने भी कोई डेट नहीं दी है इस सर्टिफिकेट के लिए, तो आप इसको अभी बनवा लें तो ये आपके लिए बेटर रहेगा। इसके बाद में अगर जो विकलांग कैंडिडेट हैं उनको लिए यहाँ सर्टिफिकेट की आवश्यकता है और वो सर्टिफिकेट एक बोर्ड द्वारा बनता है। जब MCC की Counseling स्टार्ट होगी उस समय जो 15 कॉलेजेज हैं, 15 इंस्टीट्यूट हैं, उनमें ये बोर्ड गठित किया जाता है और उसमें आप ये सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वो सर्टिफिकेट वहाँ से लेने के बाद वही सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा, वही सर्टिफिकेट medical college में डिपॉजिट करना पड़ेगा। इसकी आवश्यकता होगी पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट की, तो आप ये बोर्ड द्वारा बनवा सकते हैं इसमें। अब सिंगल गर्ल्स चाइल्ड, अगर किसी ने application form फिल करते समय ये ऑप्शन दिया है तो इसका फॉर्मेट भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। मैं आपको बताऊँगा ये फॉर्मेट कहाँ पर अवेलेबल है इसमें। इसके बाद में आईपी जो ESIC कोटा से है, आईपी सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट होती है। इसके बाद में नेशनल सर्टिफिकेट जो महाराष्ट्र स्टेट में admission लेते हैं उनके लिए नेशनल सर्टिफिकेट की आवश्यकता भी होती है, चाहे वो other state candidate all India से admission ले रहे हो या महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट हो, उनको इस सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है। तो आपको कॉलेज मिलने के बाद ये सर्टिफिकेट बनवाना है। इसके बाद कास्ट Validity सर्टिफिकेट की भी जरूरत होती है महाराष्ट्र स्टेट में, ये भी आपको admission मिलने के बाद अगर महाराष्ट्र में कॉलेज मिलती है तो ये सर्टिफिकेट आप वहाँ से बनवा सकते हैं। इसके बाद में बॉन्ड, हर एक कॉलेज का बॉन्ड उसका फॉर्मेट दिया गया होगा, जिस कॉलेज में आपका admission होता है उसकी वेबसाइट पर आपको बॉन्ड का फॉर्मेट मिल जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आप बॉन्ड बनवा सकते हैं। ये भी आपको admission के टाइम में ही बनाना है, क्योंकि कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अपने स्टेट के बॉन्ड पेपर पर ही वो लिखवा के लेते हैं बॉन्ड, तो ये आपका admission होने के बाद ही बॉन्ड बनवाना है। इसके बाद जो एनआरआई और ओसीआई कैंडिडेट हैं उनके लिए स्पॉन्सर की पासपोर्ट कॉपी लगेगी और एफिडेविट लगेगा उनका, और एक रिलेशनशिप का और एक एम्बेसी सर्टिफिकेट लगेगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स एडिशनल डॉक्यूमेंट्स हैं 24 के लिए, और मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता ही दिए हैं यहाँ पर। अब आप ये देखें कि आपको यहाँ पर ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको हमारी वेबसाइट से कैसे आपने डाउनलोड करना है। तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कि आपको हमारे सबसे पहले हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in पर विजिट करना है। तो जैसे ही आप उस पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार का वहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर जैसे ही आप इस पर विजिट करेंगे तो इस पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा और डाउनलोड पर आप जाएँगे तो डाउनलोड पर सारे इसमें ऑप्शन दे रखे हैं हमने। डाउनलोड के ऊपर सारे के सारे ऑप्शन मिल जाएँगे।
हाँ, ये वेबसाइट पर है। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे, chopra education dot in पर विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो जो मैंने सर्टिफिकेट बताए हैं वो सर्टिफिकेट यहाँ सारे मिल जाएंगे। गैप सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, इसमें फिर बाद में आपका जो नेशनलिटी का है महाराष्ट्र स्टेट के लिए उसका सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, कास्ट Validity सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, हेल्थ सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। ये सारे सर्टिफिकेट आप यहाँ से फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा एनटीए का जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन है हेल्थ सर्टिफिकेट उसमें भी दे रखा है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको डाउट होता है कि ओबीसी जो सर्टिफिकेट है या ईडब्ल्यूएस का है वो किस फॉर्मेट में बनाना है, तो वो भी आप जो एनटीए का नीट का इंफॉर्मेशन बुलेटिन था उसमें अवेलेबल है, आप उससे देख के बनवा सकते हैं। वैसे हालांकि हर एक स्टेट का अलग अलग फॉर्मेट होता है, वो स्टेट वाले अपने आप बना देते हैं। तो ये जानकारी थी डॉक्यूमेंट्स के बारे में, मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया है। ये डॉक्यूमेंट्स कुछ आप अभी तैयार कर लें और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको medical college में admission के टाइम में जरूरत होगी। मैं आपको यहाँ सलाह दूंगा, एक तो जो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो पहले आप तैयार करके रख लो। एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स का मतलब टेंथ की मार्कशीट, इलेवंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की marksheet, migration certificate, character certificate, transfer certificate, ये जो हैं ये सारे एकेडमिक सर्टिफिकेट हैं आपके, ये आप अभी तैयार कर लो। अगर इनमें से कोई सर्टिफिकेट नहीं है तो स्कूल कॉलेज से आप ले लो। ये छह सर्टिफिकेट आपको रिक्वायरमेंट है। छह अगर आपके पास इलेवंथ का नहीं है तो पांच सर्टिफिकेट की तो आपको रिक्वायरमेंट है ही है यहाँ पर। इसके अलावा आपको 24 का एडमिट कार्ड आपके पास अभी डाउनलोड कर लो, उसको स्कोर कार्ड बाद में आ जाएगा। नीट का application form भी अभी डाउनलोड हो रहा है, आप लॉगिन करोगे तो वेबसाइट पर लॉगिन करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आईडी प्रूफ आपके पास होगा, पासपोर्ट साइज की फोटो बनवा लो। गैप सर्टिफिकेट आप गैप सर्टिफिकेट medical सर्टिफिकेट बाद में बनवा लेना, एफिडेविट भी बाद में बनाएगा रेगिंग वाला, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी आप बनवा के रख लो अगर आपका एड्रेस चेंज हुआ है तो, बना हुआ है तो ठीक है, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है। तो ये डॉक्यूमेंट्स तो आप अभी तैयार करके रख लो, और जो बाकी दूसरे डॉक्यूमेंट्स हैं वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये एडिशनल डॉक्यूमेंट्स आप Counseling के टाइम में जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगी तब बनवा लेना। कास्ट सर्टिफिकेट पहले ही बना के रख लो आप। तो ये जानकारी थी सर्टिफिकेट्स के बारे में। बाकी जानकारी के साथ में आपसे फिर मुलाकात होगी। Re-NEET के बारे में फिर से मैं एक वीडियो लेके आऊंगा कि क्या होगा इससे, क्या सिचुएशन चल रही है अभी, कहां पर क्या कोर्ट केस हुआ है, कहां स्टूडेंट पकड़े गए हैं, क्या रीट नीट होगा नहीं होगा, किसको फायदा है किसको नुकसान है, इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो लेके आऊंगा। तब तक के लिए मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।